दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं फिर हाजिर हुआ हूँ एक नए और एक फ्रेश वीडियो के साथ। दोस्तों, आज जो हमारा टॉपिक रहेगा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इस वीडियो के लिए आप अक्टूबर से वेट कर रहे थे जब हमारी पहली मेरिट लिस्ट निकली थी, है ना। तो आज जो हम बात करने जा रहे हैं ये है साइंस कॉलेज के बारे में, और फिर हम बात करेंगे मगध महिला कॉलेज के बारे में, और फिर हम बात करेंगे बीएन कॉलेज के बारे में, वाणिज्य कॉलेज के बारे में, पटना वुमेंस कॉलेज के बारे में। आज हम बेसिकली सारे कॉलेज के बारे में, सारे डिपार्टमेंट्स के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब करें, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, और जो भी डाउट्स है वो कमेंट में करें। I will definitely reply to it because my channel is popular because of your comments and giving the replies, है ना। तो इसके लिए हमारा ये चैनल मशहूर है। आप डेफिनेटली कोई भी डाउट हो कमेंट करें, डेफिनेटली आपको उसका आंसर भी मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। यस, तो जो सबसे पहला जो नोटिस जारी हुआ है यह है सेमेस्टर फोर की छात्राओं के लिए, और ये नोटिस क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि फ़ीस पेमेंट को लेकर नोटिस जारी किया गया है। पटना वुमेंस कॉलेज की छात्राएँ सेमेस्टर फोर वालों के लिए ये नोटिस है। और इस नोटिस में कहा गया है कि नोटिस में छात्राओं को बिना फ़ाइन के पंद्रह फरवरी से लेकर बीस फरवरी तक फ़ीस जमा करने की जानकारी दी गई है। वहीं इक्कीस फरवरी और बाईस फरवरी को छात्राएँ ढाई सौ रुपये फ़ाइन के साथ अपनी फ़ीस जमा कर सकती हैं। कॉलेज की वेबसाइट के अनुसार फ़ीस स्ट्रक्चर जारी कर दिया गया है। फ़ीस पेमेंट के बाद छात्राओं को पेमेंट रिसिप्ट डाउनलोड करना होगा। मतलब अगर आप फ़ी पेमेंट करने में टाइम लगाते हैं तो आपको ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये का फ़ाइन लग जाएगा। तो आपको हमेशा ही ध्यान रखना है कि आपकी फ़ीस कब चल रही है। और ये है जो एक इंडोर स्टेडियम बना है मगध महिला कॉलेज में, उसका एक उद्घाटन हो रहा है। थोड़ी सी अपडेट है, इसको जल्दी से मैं कवर कर लेता हूँ। मगध महिला कॉलेज में शुक्रवार को प्लेग्राउंड के पास बना इंडोर स्टेडियम का उद्घाटन पीयू के प्रॉक्टर डॉक्टर रंजीश कुमार ने किया है। कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर शशि शर्मा ने बताया कि इंडोर स्टेडियम होने से छात्राएँ कई सारी एक्टिविटीज़ का हिस्सा बनेंगी। वहीं शनिवार को वार्षिक खेलकूद समारोह का आयोजन किया जा रहा है। इसी दिन मेन बिल्डिंग में स्थित प्री फैब्रिकेटेड बिल्डिंग का उद्घाटन डिप्टी सीएम रेणु देवी करेंगी। वहीं विभिन्न प्रतियोगिताओं के विजेता बनी छात्राओं को सम्मानित भी किया जाएगा, है ना। तो ये सारा ये अपडेट है मगध महिला कॉलेज का। अब ये जो है आपका सबका एनुअल SPORTS DAY आएगा, तो मैं आपको पहले बता दूं कि एनुअल SPORTS DAY वगैरह होता कैसे है। इससे पहले हम ये अपडेट के बारे में जानते हैं कि ये अपडेट क्या था। पटना वुमेंस कॉलेज में अभी अभी मनाया गया और आज मनाया गया है मगध महिला कॉलेज में, जिसकी अपडेट कल मैं आपको दूंगा। पटना वुमेंस कॉलेज में शुक्रवार को वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता हुई। इसकी विजेता बीकॉम सेकेंड ईयर की छात्रा श्रेया कुमारी बनी, जबकि उपविजेता का खिताब बीए थर्ड ईयर की समिता राज्यपाल को मिला।
मार्च पास्ट में पहला स्थान वोकेशनल विभाग, दूसरा स्थान बीए और तीसरा स्थान बीएससी बीकॉम को मिला। यह आयोजन sports incharge doctor Manjula Sushila के नेतृत्व में किया गया। पहली बार कॉलेज की गर्ल्स बैंड ने अपनी प्रस्तुति दी। छात्राओं ने विभिन्न खेल प्रतियोगिता में भाग लिया। इसमें 100 metre hurdle race hurdle race मतलब बीच बीच में ऐसे एक सेकंड मैं आपको बता दूँ। जैसे कि ये आपका ये ट्रैक है तो बीच बीच में आपके ऐसे हर्डल्स बने रहते हैं, आपको इस पे से जंप करना होता है। बिल्कुल एक सेकेंड, यस, ऐसे आपको ऐसे कूद कूद के जाना पड़ता है, उसको कहते हैं हर्डल रेस। और सैक रेस मतलब बॉडी में ऐसे पैर डाल के जंप कर करके आपको रेस कंप्लीट करनी होती है। हंड्रेड मीटर स्प्रिंट स्प्रिंट मतलब बहुत स्पीड वाली रेस। थ्री लेग रेस जिसमें आप एक दूसरे के पैर मतलब दो बच्चे होते हैं और आपस में पैर बाँध लेते हैं और फिर वो दौड़ते हैं। 200 metre race, spoon and lemon आदि शामिल रहे। प्रतियोगिता के बाद छात्राओं ने समूह के साथ स्पोर्ट्स डांस के ज़रिए नारी सशक्तिकरण का संदेश भी दिया। नारी सशक्तिकरण मतलब वुमेन एम्पावरमेंट है ना, तो उसका भी एक मैसेज इन लोगों ने दिया। अंत में विभिन्न खेलों के विजेताओं को सम्मानित किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत कॉलेज फ्लैग होस्टिंग से की गई। पीयू के student welfare dean professor N K Jha ने प्राचार्य और कैबिनेट के साथ गुब्बारों को हवा में उड़ाया। इनमें मास्क लगे थे जिनका उद्देश्य कोरोना की आज़ादी दिलाना था। इसके बाद सभी विभागों ने कदम से कदम मिलाकर मार्च पास किया। देखिए, ये चीज़ इधर बहुत अच्छी की गई कि बलून में मास्क लगाकर उड़ाए गए। यह हमें क्लियर इंडिकेट करता है, सीधे सीधे इसका इंडिकेशन है कि we have gained our right over the corona, है ना। तो ये था हमारा जो अपडेट था। अब हम जो है बात करने जा रहे हैं उसके लिए, जिसके लिए उससे पहले कि मैं आपको बता दूं कि एनुअल SPORTS DAY क्या होता है। हाँ, तो देखिए दोस्तों, आप अभी तो जैसे पटना वुमेंस कॉलेज में एनुअल SPORTS DAY मनाया गया, फिर आज मगध महिला कॉलेज में मनाया जा रहा है, फिर आपका आएगा PSC, फिर पटना कॉलेज, फिर बीएन कॉलेज, फिर वाणिज्य कॉलेज, है ना, वाणिज्य महाविद्यालय। तो इस तरह से आपके भी कॉलेज में मनाया जाएगा एनुअल SPORTS DAY। मैं आपको इससे बताऊंगा कि कब इसका नोटिस आ रहा है, कब आपको कौन-कौन से में पार्टिसिपेट करना है, किसमें पार्टिसिपेट करें फ्रूटफुल होगा आगे जॉब के लिए, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। और दूसरी चीज़, एनसीसी वगैरह कब निकलता है, आपको किस तरह से पार्टिसिपेट करना है उसमें, एनसीसी में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आज जिसके लिए ये वीडियो बनी है, जिसका वेट आप अक्टूबर से कर रहे थे क्लासेस के बारे में, सब कुछ मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, तो बने रहे वीडियो में।
यस, ये है डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स के लिए। All the students of the BSc part one session 2020 to 21 are directed to attend the induction meet on 22 February 2021 at 11 AM at ISC lecture theatre. इसका मतलब ये है कि आ, सबसे पहले तो बता दूँ ये 18 तारीख का नोटिस है और इसमें कहा गया है कि आप फिज़िक्स डिपार्टमेंट के अगर हैं साइंस कॉलेज में तो आपको 22 फरवरी को एक इंडक्शन मीट ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है सुबह 11 बजे। तो सुबह आप साढ़े नौ ही बजे वहाँ पहुँच जाएँ और 11 बजे बिल्कुल प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा। इंडक्शन मीट है, आपको अच्छी तरह से ओरिएंटेशन वगैरह देंगे कि किस तरह से हम पढ़ाएँगे, कौन-कौन से प्रोफेसर्स हैं हमारे पास, आप लोग दोस्ती वोस्ती कर लें दोस्तों में, है ना। तो और लोकेशन क्या है, आईएससी लेक्चर थिएटर। तो ये आपकी लोकेशन है, इधर जाके आप सभी को इकट्ठा होना है और 22 तारीख वो दिन है जब आपको जाना है। दूसरी चीज़ ये है हमारा department of statistics science college का, और इसमें क्या है, ये Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday ये आपके डेज़ लिखे हुए हैं, ये आपकी क्लासेस लिखी हुई हैं, है ना, hall one hall two hall three, और ये आपकी टाइमिंग्स दी हुई है साढ़े दस से साढ़े ग्यारह, साढ़े बारह, साढ़े तेरह और साढ़े तेरह मतलब डेढ़ ही आप मान लो, है ना। और डेढ़ ढाई, ढाई बजे के बाद क्लासें बहुत मुश्किल ही हैं कि चलती हों, ढाई से साढ़े तीन, क्योंकि इसमें जो है आपकी या तो एक्स्ट्रा क्लास हो जाती है कई बार, या फिर कई बार प्रैक्टिकल वगैरह का करा देते हैं। और नीचे यहाँ पे आपके टीचर्स के नेम फुल फॉर्म में लिखे हुए हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और नहीं तो फिर मैं अपनी वेबसाइट पे डाल दूँगा। क्या होता है यार कि मैं कई बार क्या होता है कि टाइम मुझे कम मिलता है ना, तो मैं ये वीडियो नहीं बना पाता, तो वीडियो मैं नहीं बना पाता तो वेबसाइट पे मैं अपनी चीज़ें डाल देता हूँ, है ना। तो आप नीचे दी हुई वेबसाइट को विज़िट करते रहें, अगर मैं वीडियो बनाने में लेट कर दूँ उस पर मैं जल्दी अपडेट कर देता हूँ। ये जो नोटिस है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिस है अब तक की, और इसमें कहा गया है कि ये सबसे पहले साइंस कॉलेज वालों का है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, all the newly admitted students of Patna Science College session 2022-21 are hereby informed that the induction meet will be held in the respective department on 22nd February 2021 at 10:30 AM. For other details they may contact their department. इसका मतलब कहा गया है कि 22 तारीख को, एक सेकेंड, यस, 22 तारीख को आपका सबका इंडक्शन मीट होगा। जितनी भी डिपार्टमेंट हैं, आई रिपीट, जितनी भी डिपार्टमेंट हैं सबका इंडक्शन मीट होगा 22 तारीख को। तो आपको 22 तारीख को सुबह साढ़े दस बजे यहाँ पहुँच जाना है। अभी जैसा मैंने बताया फिज़िक्स डिपार्टमेंट को 11 बजे पहुँचना है, लेकिन आपको कब पहुँचना है, बाकियों को साढ़े दस बजे। और अगर कोई नोटिस नहीं आया है, आप पहुँचेंगे तो, तो भी, और अगर कोई नोटिस नहीं आया है तो आप अपने एचओडी से या फिर डिपार्टमेंट के सीनियर से या फिर डिपार्टमेंट में जाके पता करें, अगर आप पटना में हो तो। और मान लिया जैसे आप पटना के बाहर हैं, है ना, और आपका आना पॉसिबल नहीं है, तो कोई बात नहीं, आप कोशिश कर सकते हैं आने की, और फिर भी अगर आप नहीं आ पाते तो इंडक्शन ऐसे कोई ज़्यादा ज़रूरी तो होता नहीं है, आप अपने दोस्तों से भी पता कर सकते हैं, लेकिन जल्दी से जल्दी आप कॉलेज की तरफ अब प्रस्थान करें। और अभी तो आपको हॉस्टल अलॉट होंगे नहीं, हॉस्टल आपके फरवरी तो ख़त्म ही हो गया, मार्च के एंड तक आपको हॉस्टल मिलेंगे, एंड ऑफ मार्च, है ना। तो या इस टाइम तक आपको हॉस्टल मिलेंगे, तो प्लीज़ आप अपना रहने का ठिकाना बना लें, और जो नहीं आए वो जल्दी से जल्दी इस साइड आने की कोशिश करें। इसके बाद हम बात कर रहे हैं डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री के बारे में। यस, साइंस कॉलेज, इन्होंने कहा है induction meet of the BSc part first newly admitted will be held on twenty second of February twenty twenty one at eleven A M, BSc lecture theatre first, ये आपका वेन्यू दिया हुआ है BSc lecture theatre first में। और department of chemistry, all students of BSc part one honours are directed to attend the induction meet. Students are directed to take preventive and precautionary measures to combat COVID nineteen. मतलब कि को, ये आपको जितने भी मास्क वगैरह है, सैनिटाइज़र्स हैं, सब कुछ लेकर जाना है। So this was the update gentleman. और मैं आपको बता दूं कि आप नए नए अपडेट्स हमारे से लेते रहेंगे, करियर गाइडेंस मैं सब कुछ देते रहूँगा, और आपके कॉलेज में क्या-क्या चल रहा है सब कुछ मैं आपको बताते रहूँगा। आज की जो अपडेट थी मेनली साइंस कॉलेज के बारे में ही थी। आने वाली वीडियोस में मैं B N, P A, P C, P C मतलब पटना कॉलेज और मगध महिला कॉलेज और सारे मतलब पूरी PATNA UNIVERSITY के डिटेल्स ही मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जो भी डाउट है कमेंट्स करें। Thank you gentleman.